कि मैं कह रहा हूँ कि एक छोटी सी नैनो कार में एक आदमी फॉल्ट नहीं पकड़ पाया, ये अचरज की बात है। मैं शॉकिंग हूँ इस चीज का।
लेकिन कुछ कुछ आवाज ऐसे होते हैं सर कि नहीं पकड़ में आते हैं, हम भी क्या कर सकते हैं।
ये आपकी शक्ल पे मैं यहाँ पर आया हूँ और आपकी शक्ल पे ही आपकी गाड़ी को मैंने दिया है, ये भी रियल बात है।
अच्छा
अगर आप यहाँ पे मेरे को नहीं दिखते तो मैं गाड़ी वापस ले जाता। मैंने कहा सर दो मिनट में बता दूंगा गाड़ी चला के आवाज आ रही है नहीं आ रही है। और मैंने तुरंत ही जब मैं यहाँ से गाड़ी स्टार्ट करके लेके गया, मैंने गाड़ी ये समझ लो पांच सौ मीटर भी नहीं चलाई, मैंने कहा सर आवाज बंद हो गई।
आई, हाँ हाँ आती है गाड़ियाँ।
और YouTube पे भी सिर्फ मैंने यही सर्च कर रहा था कि गाड़ी में किस किस कारण आवाज आती है, तो इनकी एक वीडियो आ गई mukesh chandra gond के नाम से। मुझे तो बिल्कुल भी नहीं पता था ये भाई साहब कौन है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था। तो मैंने सिर्फ YouTube पे एक सर्च कर लिया कि ये गाड़ी में आवाज किस किस प्रकार की आती है।
सत्रह मिस्त्री लग चुके हैं इस Tata nano में और मैं अठारहवां मिस्त्री हूं जो इस गाड़ी में लगने लगा। कस्टमर आए हैं, Tata nano है और पहली बार Tata nano का रिव्यू जा रहा सिर्फ, क्योंकि हम काम तो नहीं दिखा पाए लेकिन रिव्यू आपको दिखा सकते हैं। मैं अठारहवें मिस्त्री इस गाड़ी में काम किया। सर बताएंगे पूरी बात कि इनके साथ में क्या घटना घटी, इनके Tata nano में कितनी प्रॉब्लम पैसे लग गए और जो आवाज़ थी वो सही नहीं हो पाया, उसके पीछे कितना उत्सुक होके हमारे पास आए थे, सारा चीज़ बताएंगे। अभी गाड़ी चलाए हैं, मैंने फाइनली वो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर दिए हैं और सर ने गाड़ी चलाए हैं। हम अपने मुंह से नहीं बताएंगे प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया, सिर्फ इनसे बोले आप बताना कि हुआ कि नहीं हुआ, और इन्होंने फाइनली बताए हैं मेरे को कि हो गया। अब इनसे पूछते हैं, जी भैया आप बताइए पूरी कहानी।
दो सौ परसेंट सॉल्व हो गई मेरी प्रॉब्लम, जिस प्रॉब्लम के लिए मैं यहाँ पर आया था। मेरा दिल नहीं मान रहा था, मैंने कहा आज हिम्मत करके भाई से मिल ही लूं मैं आके मैं, क्योंकि इतने मिस्त्रियों को मैंने गाड़ी दिखा ली, कोई इसकी पकड़ ही नहीं पकड़ पाया कि आवाज मेरी गाड़ी में आ कहाँ से रही है। मोटर वाले मेरे से बोलते हैं, मैं उनके पास गाड़ी लेकर गया, उन्होंने कहा सर ये आवाज आपको मेंटेन ही करनी पड़ेगी, आप स्पीकर तेज कर लेना गाड़ी का <laughs> थोड़ा सा, इससे आवाज आपको थोड़ा बहम है, ये आवाज गाड़ी के अंदर नहीं है। मैंने कहा ये आवाज गाड़ी के अंदर है। इसके चक्कर के अंदर हमने सस्पेंशन चेंज करा लिए, इसके चक्कर के अंदर हमने स्टीयरिंग रैक चेंज करा लिया कई मिस्त्री से, किसी मिस्त्री ने हमारे टायर चेंज करा दिए गाड़ी के कि टायर में से आवाज आ रही हो, क्या पता टायर घिसा हुआ हो। फिर एक मिस्त्री ने कहा इसके बेयरिंग खराब है, जब उनने बेयरिंग चेंज कर दी है। फिर उसके बाद एक मिस्त्री ने बताया इसके हब खराब है, बेयरिंग जिसमें फंसता है, हमने हब नए डलवा दिए टाटा के। उसके बाद भी मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई, बिल्कुल हिम्मत हार गया था मैं तो कि भैया आप चलो ऐसे ही चला लो गाड़ी। लेकिन फिर मेरी वाइफ ने कहा कि एक बार मुकेश जी के पास गाड़ी लेके जाओ, और मैंने दिल का ठान ली, मैंने कहा मुकेश जी को एक बार अगर ये बोल देंगे ना कि आवाज ऐसी ही आती रहेगी गाड़ी के अंदर और ऐसे ही चलाते रहो, तो मैं अब किसी मैकेनिक को भी गाड़ी नहीं दिखाऊंगा और मैं ऐसे ही चलाता रहूंगा गाड़ी,
सुबह आके यही सबसे पहला वर्ड बोले कि मुकेश भाई यदि आपने मना कर दिया ना तो मैं किसी को नहीं दिखाऊंगा।
बस किसी को नहीं दिखाऊंगा, किसी मैकेनिक को नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि मैं खुद थक गया था हर मैकेनिक को गाड़ी दिखा दिखा कर, क्योंकि कोई आवाज पता ही नहीं लगा पा रहा था आवाज आ कहां से रही है। और कोई मैकेनिक ये बोलता था आवाज है ही नहीं गाड़ी के अंदर, और किसी किसी मैकेनिक ने तो पता नहीं कितनी कितनी चला के देख ली, किसी को समझ ही नहीं आया कि आवाज क्या है। और इन भाई साहब ने हमारी प्रॉब्लम सिर्फ एक घंटे में सॉल्व कर दी। एक घंटा भी मैं ज्यादा बोल रहा हूँ, एक घंटे में इन्होंने प्रॉब्लम सॉल्व कर दी और ये समझ नहीं आई ये प्रॉब्लम हुई कैसे सॉल्व, हमें ये चीज का भी नहीं पता लगा।
खाली स्किल के पैसे लेंगे हम, कोई सामान भी नहीं डाले हैं।
बिल्कुल ये हकीकत बात है। और एक पैसे का इन्होंने एक्स्ट्रा कोई सामान इसके अंदर नया नहीं डाला कि ये सामान लिया और ये खराब हो रहा है ये डालना है। हर मिस्त्री ने हमारे से कोई ना कोई सामान मंगाया है। हमने इसके चक्कर में क्लच प्लेट चेंज करा ली, क्लच वायर चेंज करा ली, हमने टायर चेंज करा ली, हमने बेयरिंग चेंज करा ली, हमने ब्रेक हब चेंज करा लिया, हमने स्टीयरिंग रैक चेंज करा लिया, लेकिन वो आवाज बंद नहीं हुई। और पे गए साहिबाबाद, टाटा मोटर्स गए, मोटर्स, हमने पता नहीं किस किस मैकेनिकों को गाड़ी दिखा ली, छोटे से छोटे और बड़े से बड़े मैकेनिकों को गाड़ी दिखा ली। लेकिन भैया उसके बाद आज मेरी वाइफ ने हनुमान जी के दो धागे दिए, क्या ये गाड़ी में बांध लेना, क्या पता आवाज बंद हो जाए।
क्या बात है।
उसके बाद ये आवाज फिर हनुमान जी ने ही मेरे को दिशा दिखाई इनके पास आने की, क्योंकि मैं राम जी का भगत हूँ, ये मेरे राम लिखा हुआ है, ये रहा राम, और राम जी ने इनको मेरे पास भेजा और इन्होंने मेरी प्रॉब्लम ले भाई हो गई सॉल्व।
मैं भी मैं भी
और एक घंटे में मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई और मेरी गाड़ी एकदम मक्खन चल रही है, Tata nano.
हम कोई तिस्मार खा नहीं है, ना ही किसी से ऊपर है। हालांकि कंपनी में भी पैसे लगा चुके हैं, पता नहीं कौन कौन से मोटर पे।
बिल्कुल
किसी भी मोटर को अपमान करने का मेरा उद्देश्य नहीं है, किसी को नीचा दिखाना मेरा उद्देश्य नहीं है। ऐसे गाड़ियां जिसमें कितने पैसे खर्चा कर दिया आपने इस गाड़ी,
इसमें टोटल अराउंडेबल अभी खर्चा हो गया होगा इस आवाज के चक्कर के अंदर, इसमें कम से कम पचपन हज़ार खर्च हो गए इस आवाज के चक्कर के अंदर, इस आवाज के चक्कर के अंदर पचपन हज़ार खर्च हो गए।
पचपन हजार रुपए खर्चा कर लिए। सुबह आए ना तो मैंने इनको पहला वर्ड ये बोले कि यार सत्रह मिस्त्री लग चुके हैं, अठारहवें आप हो।
बिल्कुल
हम कहा मेरे से नहीं हो पाएगा भाई साहब, क्यों?
हाँ बिल्कुल यही बोले इन्होंने कि भाई अगर सत्रह मिस्त्री लग चुके हैं तो हमसे नहीं हो पाएगा। मैं कहा भाई साहब देख लो, अगर आपने मना कर दिया ना, अगर आपने हाथ खड़े कर दिए तो अब मैं जिंदगी में किसी मैकेनिक को इस आवाज को लेके नहीं जाऊंगा।
और ये हमने इनको सुबह में बताया था कि बिना पैसे खराब किए कोशिश करेंगे, और कोशिश भी कामयाब हो गई।
कामयाब हो गई। भगवान की बड़ी कृपा रही, भगवान का आशीर्वाद रहा, हनुमान जी का आशीर्वाद रहा। इस आवाज से मैं इतना परेशान था दो हफ्तों से, इस आवाज से मैं इतना, दो हफ्तों में मैंने पचपन हज़ार लगा दिए। और मैं सच बताऊं ईमानदारी से, कल मैंने इनको कॉल भी मिलाया जस्ट डायल से, इनका नंबर नहीं मिला। फिर मैंने कहा पता नहीं ये मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। मैंने फिर भी हिम्मत करके, आज भी मैं स्टार्टिंग में सुबह एक गैराज पे गाड़ी लेकर गया, एस ऑटोमोबाइल है यहाँ पर, लेकिन वहां पे भी मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई। फिर मैंने हिम्मत करके मैंने कहा क्या पता वो आदमी मेरे को मुकेश जी मिल जाए मेरे को वहां पे जाके। मेरी किस्मत बहुत अच्छी थी कि ये मेरे को टकरा गए, इनके शॉप पे ही ये मुझे मिल गए और मैंने इनको अपनी प्रॉब्लम सॉल्व हो दी। अगर ये नहीं होते तो मैं गाड़ी नहीं दिखाता, यहाँ पे वापसी दिल्ली चला जाता।
<laughs> अच्छा।
ये रियल बात है, मैं वापसी दिल्ली चला जाता। ये आपकी शक्ल पे मैं यहाँ पर आया हूँ और आपकी शक्ल पे ही आपकी गाड़ी को मैंने दिया है, ये भी रियल बात है।
अच्छा।
अगर आप यहाँ पे मेरे को नहीं दिखते तो मैं गाड़ी वापस ले जाता। ऊंची दुकान फीके पकवान, मैं बड़े से बड़े गैरेज पे गाड़ी, मैं जिसने गाड़ी बनाई है मैं उसके सर्विस स्टेशन पे गाड़ी ले गया, वो डायग्नोज नहीं कर पाए कि आवाज आ कहां से रही है।
अच्छा,
उन्होंने कहा स्पीकर तेज कर लो गाड़ी का।
अरे ये कोई हल है? <laughs> स्पीकर तेज करना कोई हल नहीं है किसी भी समस्या का।
बस हम आए यहाँ पर, हमने इनका काम वाम देखा, हमने आधा एक घंटा वेट करा गाड़ी के लिए। मैंने कहा कराऊंगा तो यहीं अगर इन्होंने हाथ खड़े कर दिए तो अब किसी को नहीं गाड़ी दिखाऊंगा, किसी भी मैकेनिक को, चलाता रहूंगा ऐसी, कोई बात नहीं, आवाज आती रहे, गाने तेज कर लूंगा, उन्हीं का ही कहना मान लूंगा कि स्टीरियो तेज कर लूंगा। लेकिन इन्होंने मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर ली। मैंने बहुत लंबी टेस्ट ड्राइव ली है, गाड़ी बंद करके न्यूट्रल करके सारी चीजें चेक कर ली। आवाज से मैं बिल्कुल संतुष्ट हूँ, एक परसेंट भी मेरी गाड़ी में आवाज नहीं है। अब मैं कहता हूँ कि मेरे जो पचपन हजार रुपए लगे थे वो मेरे वसूल हो गए।
<laughs> लेकिन मैंने तो नहीं लिए ना। <laughs> अच्छा अभी जाके लड्डू भी चढ़ावेंगे मंदिर।
मैं लड्डू भी चढ़ाऊंगा अभी हनुमान जी को मंदिर की, आज चढ़ाने मेरे को भाई इक्कीस रुपए के मैं लड्डू चढ़ाऊंगा। हे बजरंगबली भगवान तुमने कृपा कर दी मेरे ऊपर, हे बजरंगबली भगवान बहुत कृपा कर दी, मेरी आवाज बंद करा दी गाड़ी की, क्योंकि वो गाड़ी की आवाज मेरे को इतनी इरिटेट करती थी, इतनी इरिटेट करती थी, खच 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 आवाज, वो आवाज कोई मैकेनिक पता ही नहीं लगा पाया कि आवाज आ कहाँ से रही है। जैक पे गाड़ी उठाई, ये करा वो करा फलाना करा ढिमकाना करा, बेयरिंग ले ये ले ब्रेक हब ले, पता नहीं क्या क्या उनने चीजें चेंज कर दी, लेकिन आवाज कुछ नहीं पता लगा पाया। कोई भी आवाज कह रहा चलाते रहो चलाते रहो, और कोई मैकेनिक तो ये बोल रहा था आवाज है ही नहीं गाड़ी के अंदर, आवाज है ही नहीं। चलाने वाले को पता होता है कि आवाज आ रही है या नहीं आ रही है गाड़ी के अंदर।
नहीं आवाज तो थी, आवाज है।
आवाज तो थी ऑब्वियसली, तभी तो मैं आपके पास आया, तभी तो अट्ठारहवें मैकेनिक हो आप।
हाँ नहीं नहीं मैं बताऊंगा आपको सर, बताऊंगा। <laughs> अभी इनको बताया नहीं है कि रियलिटी में प्रॉब्लम थी क्या, ये देखना चाहते हैं, बहुत उत्सुक है। लेकिन सर देखने से फायदा क्या, आपका तो काम हो गया ना।
नहीं वो तो हो गया, लेकिन एक मैं सेटिस्फेक्शन होना चाहता हूँ कि जो सत्रह मैकेनिक नहीं कर पाए वो अट्ठारहवें मैकेनिक में भगवान क्या चमत्कार समझूं या आपका चमत्कार समझूं या किसका चमत्कार समझूं, कि मैं कह रहा हूँ कि एक छोटी सी नैनो कार में एक आदमी फॉल्ट नहीं पकड़ पाया, ये अचरज की बात है। मैं शॉकिंग हूँ इस चीज का।
लेकिन कुछ कुछ आवाज ऐसे होते हैं सर कि नहीं पकड़ में आते हैं, हम भी क्या कर सकते हैं। यदि इतना ही इजी होता तो मैं तो पहले ड्राइव में ही बता देता ना, लेकिन फिर भी पहले ड्राइव में नहीं बता पाया, फिर दूसरे ड्राइव किया तो आपको पता है ना कि कम से कम काफी देर बाद आया।
कायदे वाली बात है, बिल्कुल सही बात है। पूरे अठारह सत्रह मैकेनिक में अठारहवें मैकेनिक ही ऐसे थे जिन्होंने पहली बार गाड़ी चलाने के बाद ये बता दिया था कि आवाज है सर।
हाँ
बाकी सत्रह मैकेनिकों को आवाज सिर्फ मैंने ही सुनाई है गाड़ी के अंदर, उसके बाद उन्होंने ये चीज कबूली है कि आवाज है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपको मुझे ये बताने की जरूरत नहीं पड़ी कि आवाज यहां से आ रही है या उधर से आ रही है।
हाँ
आपने जैसी गाड़ी चलाई आपने कहा आवाज है सर, आवाज है,
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल। नहीं मैंने आवाज देख लिए थे, अब वहां से जब आया जैसे आगे गए ना हम लोग, वही आवाज पता पड़ गई, अरे वो आ रही है आवाज, तो उसको तो दिख रही थी, विजिबिलिटी थी।
बिल्कुल हाँ
हाँ जो खींचेगा धुआंधार उसको नहीं दिखेगी क्या आवाज।
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन ये है कि एक दिमाग का ना एक बहुत बड़ा बोझ जो मेरी नैनो के अंदर था ना, वो मेरा खत्म हो गया, बहुत हल्का हो गया।
<laughs>
मैं बहुत सेटिस्फाइड हुआ क्योंकि मैंने अपनी गाड़ी को बहुत तरीके से और मेंटेनेंस से रख रखा है। लेकिन बस ये है कि मेरे दिल की जो बात है, जो दिल से मैं कहूँगा कि मेरी यहाँ प्रॉब्लम आके बिल्कुल सॉल्व हो गई है। मैं बहुत संतुष्ट हूँ, बहुत सेटिस्फाइड हूँ, दिमाग से बहुत हल्का हो गया। अब मैं जाके चैन की नींद सो सकता हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने इनकी वीडियो रात को कल ढाई बजे तक देखी है कि मैं यूट्यूब पे इनको मैं मैंने इनकी सारी वीडियो देखी।
अच्छा जी इतना।
मैंने कहा भाई सबको नॉलेज बहुत है, अब क्या पता ये मेरे को मिले या ना मिले, यूट्यूबर है क्योंकि ये मेरे दर्शन हो पाए या नहीं हो पाए, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होते हैं यूट्यूबर जिनके दर्शन नहीं हो पाते हैं।
हाँ हाँ हाँ, नहीं हम लोग वो ऐसा वाला यूट्यूबर नहीं है, बहुत छोटा आदमी है।
ये रियल बात है,
और आपसे मैंने शुरू में बोला था जब गाड़ी की ट्रायल ले रहा था कि कितने देर में आप बता दोगे गाड़ी सही हो गई है।
सही बात है।
यही सवाल मैंने एक और गाड़ी करी थी, वो बोले, हमने बोला आपका प्रॉब्लम है सॉर्ट आउट कर दूं, आप कितने देर में बता दोगे?
हम्म हाँ
बोला यार काफी टाइम लगेगा मेरे को बताने में, एक दो दिन। हम का ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो सकती।
अच्छा,
<laughs>
मैंने इनको बोल दिया था जब इन्होंने कहा कितनी देर में बता दोगे, मैंने कहा सर दो मिनट में बता दूंगा, गाड़ी चला के आवाज आ रही है नहीं आ रही है। और मैंने तुरंत ही जब मैं यहाँ से गाड़ी स्टार्ट करके लेके गया, मैंने गाड़ी ये समझ लो पांच सौ मीटर भी नहीं चलाई, मैंने कहा सर आवाज बंद हो गई।
आई हाँ हाँ
इन्होंने कहा थोड़ा और चला लो, थोड़ा और चला लो, लंबी ड्राइव ले लो, तुम्हारी गाड़ी है, इधर उधर मोड़ लो, देख लो कैसी है कैसी नहीं है।
हाँ हाँ,
मैंने इनके कहने पे चला ली, लेकिन मुझे पता लग गया था इसमें आवाज नहीं है, क्योंकि मेरे को पता लग गया था कि गाड़ी का मालिक मैं हूँ, फर्स्ट ओनर मैं ही हूँ, मैंने ही इसे चलाया है, मुझे ही पता है कि मेरी गाड़ी क्या आवाज करती थी और कैसी आवाज है। लास्ट होप यही थी, हमने ये कसम खा ली थी कि अब हम किसी मैकेनिक को गाड़ी नहीं दिखाएंगे। ये लास्ट होप थी हमारी, हम यहाँ थे और मैंने इनको आते ही बोल दिया था, मैं कहा अट्ठारहवें मैकेनिक आप हो, अगर आपने हाथ खड़े कर दिए गाड़ी चला के कि आवाज नहीं है गाड़ी में और आवाज नहीं ठीक हो सकती और ऐसी चलाओ, तो मैंने सोच लिया था मैं जिंदगी में इस गाड़ी को किसी भी मैकेनिक को नहीं दिखाऊंगा सर्विस के अलावा।
<laughs> क्या बात है। हाँ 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 हाँ।
गाड़ी कहीं भी लेके गए, कुछ भी लेके गए, गाड़ी में क्या छेड़खानी हो रही है, क्या नहीं हो रही है, क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, मैंने कुछ नहीं पूछा, क्योंकि मैं इतना पूछ पूछ के अब लोगों से थक गया था, क्योंकि मुझे तो पता ही नहीं था। मैंने कहा इनके चेहरे पे विश्वास है, क्योंकि मैंने इतनी वीडियो उनकी देखी, इतना सब कुछ हो गया, मैं कहा अब यही है जो भी है, क्योंकि इन्होंने ऐसी ऐसी आवाजों का पता लगाया जो कोई नहीं पता लगा पाया।
<laughs> नहीं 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 नहीं, कभी कभी चूक जाते हैं हम लोग भी, मिस्टेक हो जाती है सर, लेकिन यही है।
मैंने सही बात है, लेकिन एक बात मैं आपको ये क्लियर आउट कर दूं, अगर इन्होंने ये आवाज पकड़ ली है ना, ये आवाज पकड़ ली है, तो कोई, मैं नहीं कहता कि अब इनके हाथ से कोई कोई काम रह जाएगा।
नहीं नहीं।
ये बात रियलिटी है। ये ये आवाज एक ऐसी थी, क्योंकि मैं पूरी दिल्ली घुमा के लेकर आया हूँ गाड़ी, पूरी दिल्ली, हर मैकेनिक के हाथ से ही गाड़ी निकली है, लेकिन किसी भी मैकेनिक के हाथ में फॉल्ट नहीं आया गाड़ी का कि आखिर आवाज आ कहां से रही है गाड़ी के अंदर। और मुझे लास्ट में नोएडा ही आना पड़ा गाड़ी को लेकर इनके पास।
अच्छा चलिए, वो, वो मेरे नसीब में थी, आवाज आ गई, नहीं तो ऐसा नहीं होता है, हम लोगों से भी फेल होती है गाड़ियां।
और YouTube पे भी सिर्फ मैंने यही सर्च कर रहा था कि गाड़ी में किस किस कारण आवाज आती है, तो इनकी एक वीडियो आ गई mukesh chandra gond के नाम से। मुझे तो बिल्कुल भी नहीं पता था ये भाई साहब कौन है, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था, तो मैंने सिर्फ YouTube पे एक सर्च कर लिया कि ये गाड़ी में आवाज किस किस प्रकार की आती है।
हाँ हाँ हाँ
कोई कहता है बेरिंग की आवाज आती है, कोई कहता है कैलिपर पिन की आवाज आती है, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है इनकी। फिर मैंने इनकी वीडियो देखी, इन्होंने ऐसी ऐसी गाड़ियां ठीक करी, फिर मैंने इनको सब्सक्राइब करा और फिर उसके बाद इनकी सारी वीडियो आई, मैंने सारी वीडियो देख डाली इनकी तीन चार दिन के अंदर। फिर मुझे इनकी वीडियो देखकर पूरा इनके ऊपर ट्रस्ट हो गया। फिर भी मेरी हिम्मत इतनी दूर आने की नहीं हुई नोएडा, कि मैं नोएडा आके अपनी गाड़ी नैनो ठीक कराऊं। दिल्ली में इतने मिस्त्री हैं, मैं कहा दिल्ली में ठीक करा लूंगा, छोटी मोटी आवाज है, कहीं ना कहीं तो पता लगी जाएगी किसी मैकेनिक से।
हाँ हाँ हाँ।
लेकिन कुछ भी नहीं, कुछ नहीं हो पाया। लास्ट में मेरे को आना यहीं पड़ा, हिम्मत कर ली मैंने, स्टीयरिंग मेरा नोएडा की तरफ मुड़ गया।
बस भगवान की ये मेरे ऊपर कृपा हो गई।
चलिए ठीक है, अरे बहुत बढ़िया, सब उन्हीं की कृपा है हम लोगों के ऊपर में। ठीक है, तो यार अब कस्टमर खुश है इस टाइम में, और आवाज़ भी सच में बहुत परेशान करने वाली आवाज़ थी, ठीक हो गई।
बिल्कुल।
तो ठीक है, ओके, thank you यार। छोटा मोटा रिव्यू था और ये चैनल पे रिव्यू तो डालता नहीं हूँ, लेकिन फिर भी रिव्यू था। सब लोगों को, सभी भाइयों लोगों को दोबारा से और दिल से राम राम। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए दिल से thank you.